Hello everyone, welcome back to your own channel English with Mamta Keshari. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आपकी पढ़ाई अच्छे ढंग से चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में आपके कुछ कमेंट्स हैं, कुछ डाउट्स हैं, कुछ क्वेश्चन हैं, आज मैं उसका रिप्लाई करने वाली हूँ। जैसा कि कल एक वीडियो मैंने डाला था जिसमें मैंने बताया था कि कैसे हम अपने ही ज़िले में अपनी पोस्टिंग ले सकते हैं अगर आप UP TGT PGT की तैयारी कर रहे हैं तो। ठीक है। तो कुछ दो चार लोग ऐसे थे जिनका काम है निगेटिविटी फैलाना, हर जगह वो पहुंच जाते हैं। तो ऐसे ही कुछ कमेंट्स थे जिन्होंने उस वीडियो को गलत वे में लिया। वहाँ उस वीडियो में किसी भी जगह पे ये नहीं कहा गया है कि ओबीसी का यह वीडियो ओबीसी के लिए है या यह वीडियो जनरल के लिए है या एससी के लिए है। ठीक है, उसमें एक इन्फॉर्मेशन थी जो आप सबको दी गई है ना। लेकिन कुछ लोग यही बोल रहे थे कि और सारे ओबीसी वाले जब जनरल में चले जाएंगे तो जनरल वाले कहाँ जाएंगे। क्या मेरे कहने का ये मतलब था कि जनरल वालों को हटा दिया जाए? यहाँ जनरल ओबीसी की लड़ाई कहाँ से आ जाती है, हमको ये नहीं समझ में आता है। जिसको खुद तैयारी नहीं करना होता है, नहीं सफल होना होता है, वो क्या करते हैं, जनरल ओबीसी के चक्कर में ही फंसे रह जाते हैं। और जिसको सिलेक्शन लेना होता है वो पढ़ करके अच्छे नंबर ला करके सेलेक्ट हो जाता है। तो मेरे कहने का मतलब ये, इन सब झंझटों में ना फंसे। अगर जनरल की सीट है, जनरल जनरल का हम रोना रोते रहेंगे तो कभी सेलेक्ट नहीं हो पाएंगे। और अब रोना ही क्यों रोना है, क्योंकि अब तो ईडब्ल्यूएस का भी आरक्षण आप सभी को मिल रहा है। तो ये चीज़ आप नहीं कर सकते, मैं जनरल हूँ तो मेरे लिए ज़्यादा टफ है, आप ओबीसी हैं, आपको आरक्षण है तो आपका सिलेक्शन हो गया। ठीक है, ये सब चीज़ें जो है निगेटिविटी फैलाने वाली चीज़ें हैं, इन सब चीज़ों से आप दूर रहिए। ठीक है, और किसी को किसी ने रोका नहीं है। अगर आपके पास क्षमता है, अगर आप अपनी स्टडी के प्रति वफादार हैं तो आप पढ़ करके अच्छे नंबर ला करके सिलेक्शन ले सकते हैं। सबके लिए दरवाजे खुले हुए हैं, रास्ते खुले हुए हैं। ठीक है, जनरल का मतलब ही होता है उसमें कोई भी जा सकता है, जो भी अच्छे नंबर लाता है, सबके लिए रास्ते। कोई ये नहीं कहता कि आप इस जाति के हैं तो आप ये इस पोस्ट पे नहीं आ सकते, ये नहीं कर सकते। ठीक है, तो ऐसी कोई बात ना वीडियो में आई है, लेकिन कुछ दो चार लोग ही हैं जो इस तरह की सोच रखते हैं। ठीक है ना। तो अगर सिलेक्शन लेना है तो इन सब चीज़ों निगेटिविटी से आप दूर रहें और सिर्फ अपनी पढ़ाई पर ध्यान फोकस करें। जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी के चक्कर में ना पड़ें। अगर आप अच्छे ढंग से तैयारी करते हैं, अच्छा रिजल्ट आपका आता है, तो निश्चित रूप से चाहे आप किसी भी कैटेगरी के हो, आप सेलेक्ट हो जाएंगे। ठीक है ना। और एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो दूसरों की प्रगति देख करके जलते हैं। यानी कि मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर किसी को हम सफल होता हुआ देख रहे हैं तो उनसे हमें सीख लेनी चाहिए कि हमको भी उसी तरह से सफल होना है, न कि उसकी बुराई करके हम उससे बड़ा बन सकते हैं, है ना। सफल व्यक्ति भी दो तरह के होते हैं। एक तो आ, ऐसा व्यक्ति होता है जो खुद सफल हो जाता है, फिर कहता है कि चलो अब तो मैं सफल हो गया हूँ, अब मुझे अपनी लाइफ देखना है।
और दूसरे तरह के व्यक्ति ऐसे होते हैं जो खुद सफल हो जाते हैं और फिर उनके अंदर एक चाह होती है कि क्यों ना मैं भी समाज के लिए करूँ ताकि मेरे जैसे और लोग भी सफल हों। जैसे एक वीडियो मैं यूट्यूब पे देखा करती हूँ, उनके चैनल का नाम है एस डी एम राहुल सिन्हा, ठीक है। वो बिहार में एस डी एम के पद पे तैनात है। बहुत ही मोटिवेशनल वीडियो उनका लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। अब सोचिए वो एक सफल व्यक्ति हैं, उन्होंने बहुत संघर्ष के बाद उन्होंने अपने पोस्ट को प्राप्त किया। पहले एक प्राइवेट जॉब करते थे और काफ़ी मोटिवेशन मिलता है उनको देख करके। अब सोचिए वो कितना बिजी रहते होंगे, कितना व्यस्तता उनकी लाइफ में होगा, फिर भी वो टाइम निकाल करके यूट्यूब वीडियोस बनाते हैं और डालते हैं, है ना। तो क्या वे स्वार्थी हैं? क्या हम ये कह सकते हैं उन्होंने पैसे के लिए डाला? उनके लिए पैसा क्या मायने रखता है? आप सोच सकते हैं एक व्यक्ति एस डी एम के पोस्ट पर है, फिर भी वीडियोस डालते हैं, मोटिवेशनल डालते हैं, तो क्या आप ये कह सकते हैं कि वे अपने स्वार्थ के लिए डाल रहे हैं, अपने व्यूज़ पाने के लिए डाल रहे हैं? ऐसा नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि उनके अंदर ललक है, उनके पास ना पैसे की कमी है, ना रुतबे की कमी है, और उनको इतना समय भी नहीं है कि खाली बैठे हुए हैं और हरदम वीडियोस डाल रहे हैं, है ना। लेकिन फिर भी उनके अंदर एक पैशन है कि मुझे समाज के लिए कुछ करना है, समाज को मोटिवेट करना है। जिस प्रकार से मैं सफल हुआ उसी प्रकार से अन्य लोग भी सफल हों, और वो भी इस तरह की वीडियो मोटिवेशनल हुआ या फिर इस समय पढ़ा भी रहे हैं, ठीक है। तो यही सब बातें हैं। एक क्या कहते हैं, एक महाशय हैं जिन्होंने दो तीन वीडियो पे मेरे उनका, मेरे दो तीन वीडियो पे उनका कमेंट आया कि मैडम ज़्यादा ज्ञान बांट रही हैं। एक बार मैंने पढ़ा उसे इग्नोर कर दिया, दूसरी बार पढ़ा मैंने उसे इग्नोर कर दिया, और फिर तीसरी बार मैंने कल वाले वीडियो में पढ़ा, जिनके चैनल का नाम है learn learn English with D K sir, ठीक है। इन्होंने अपने आप को टीचर का दर्जा दिया हुआ है। पहले ये खुद जा कर के देखे कि क्या वो टीचर कहलाने लायक हैं। मतलब एक टीचर को ये शब्द क्या शोभा देता है, ठीक है, कि मैडम ज्ञान बांट रही हैं और अब लूजर्स हमें ज्ञान बांटेंगे, ठीक है। और पहली बात तो आप लूजर की परिभाषा देखिए किसे कहा जाता है। अगर किसी व्यक्ति का जीवन में सफल होना, सिलेक्शन लेना, दूसरों को मोटिवेट करना, दूसरों की पढ़ाई में यूज़फुल कंटेंट देना, ठीक है, ये लूज़र का काम है, तो आप सही हैं, हो सकते हैं आप सही, ठीक है। और फिर कल वाले वीडियो में भी आपने लिखा कि मैडम ज्ञान बांट रही हैं, तो इतना ही आप ज्ञानवान हैं तो आपको भी किसने रोका है? आप भी आइए यूट्यूब पे, आपके अंदर जो क्षमता हो आप दिखाइए, ज्ञान बांटिए, किसी ने आपको रोका नहीं है, ठीक है। आप उनके चैनल पे खुद जाके देख सकते हैं कितने बढ़िया वो पढ़ाते हैं और कितने अच्छे अच्छे उनके चैनल पे कमेंट आए हुए हैं। तो पहले आप अपने को सुधारिए, खुद को सुधारिए और खुद के अंदर की कमी को खोजिए, फिर आप सेलेक्ट हो सकते हैं।
है ना? तो कहने का मतलब ये है कि निगेटिविटी से आप लोग दूर रहें, सकारात्मक सोच रखें। अगर कोई अच्छा कर रहा है, अगर खुद नहीं अच्छा कर सकते हैं तो दूसरों को अच्छा करने दीजिए। अगर खुद भी नहीं कर रहा है और दूसरे के विचार हैं कि दूसरा कोई आगे बढ़ रहा है तो उसको भी रोका जाए, तो ये चीज़ें सही नहीं है, ये चीज़ें शोभा नहीं देती और इससे हम दूसरों का बुरा नहीं करते, ये अपना ही हम खुद मजाक बनवाते हैं। इस तरह की कमेंट करके, इस तरह की बातें करके खुद का ही हम क्या करते हैं, मजाक बनवाते हैं। तो इन सब चीज़ों से आप लोग दूर रहें और सिर्फ और सिर्फ अपनी पढ़ाई पे ध्यान फोकस करें।